खबरों में आगे बढ़ते हैं गुज्रात का रूख करेंचा पर इसमें कई जिले बार की चपेट में आ गए है लेकिन सबसे ज़ादा हाहा का आरपास दुलों में है गुज्रात में कई नदिया खत्रे के निशान से उपर बै रही है बाड और बारिश की वज़े से अब तक 47 लोगों की जान जा चुकी है इस समें गुज्रात में सेना, NDRF, SDRF के ज़वान लगातार rescue operation में जुटे हुए हैं गुज्रात के इन 6 दिलों की आई तस्वीरों को देखिए कैसे चारों तरफ जल प्रले से लोग जूज रहे हैं कच, खेडा और साथी गुज्रात का ये इलाका भरूच, जामनगर, पोरवंदर, एहमदाबाद ये 6 दिले हैं जो सबसे ज़ादा बारिश से प्रभावे तुम्हें है, मूस्तादार बारिश लगातार हो रही है, बार जैसे हालात यहाँ पर बन गए हैं, ना सिर्फ सडके नद्या बन गए हैं, बलकि घरों में भी पानी घुसा हुआ है ऐसे में लोग यह समझ नहीं पा रहे हैं कि जाएं तो जाएं कहां, कई लोगों को रेस्क्यू करने के लिए सेना को भी उतारना पड़ रहा है गुझरात के कई लाकों में भारी बारिश का अलर्ट भी जारी किया गया है, मौसम भिबाग ने गुझरात के कच्छ, जामनगर, द्वारका और पोरवंदर के साथ नफसारी, वलसार्ड में बारिश का यालो अलर्ट जारी किया है गुजरात के किसी भी जिले में आज बारिश का रेड और ओरेंच अलर्ट नहीं है गुजरात में भारी बारिश से अब तक 47 लोगों की मौत भी हो चुकी है तो बारिश का कहरा भी रुकने वाला नहीं है एक बाब फिर मौसम भिवाग ने तेज बारिश की संभावना जताते हुए यलो अलर्ट जारी किया है खास और पर बताया गया है कि गुजरात के कच जामनगर अद्वारका के साथ पूर्बंदर नफसारी वलसाट में आज भी बारिश हो सकती है किसी भी जिले में आज बारिश का रेड और ओरेंज एलर जारी नहीं है रेड ओररिंग का मतलब होता है कि भारी से भारी बारिश लेकिन हाँ यलो अलर्ट जो जारीश किया गया है उसका मताबिक बारिश की संभावना भी भी बनी हुई है ऐसे में तमाम तैयारिया यहाँ पर प्रशासन कर रहा है 47 लोगों की अब तक गुज़वात के अंदर मूसाधार बारिश की वरे से मौत हो चुकी है तस्वीरे आपके सामने जहाँ पर देखें किस तरह से परिवारों को रेस्क्यू करने का काम किया जा रहा है यह सड़के हैं शहरों की जहाँ पर आम नाओ चलने लगी है और लोगों को अब घरों से सुरक्षित स्थानों पर पहुचाने का सिलसला लगाता जारी है यह आप बुज़ूद दंपत्ती को देख सकते हैं हॉस्पिटल जब भरती कराना पढ़ रहा है तो भी नाओ के जरिये ही रस्क्यू किया जा रहा है गुजरत के गीर सोमनात में भी माधव राओ जी मंदिर अभी भी पानी में डूबा हुआ है भारी बादिश की विरे से ये मंदिर कई दिनों से पानी में डूबा हुआ है और मंदिर के अंदर कई फिट तक पानी भरा हुआ है मंदिर के अंदर मादव राओ जी की प्रतिमा के उपर भी 5-7 फिट तक पानी बह रहा है यही वज़े है कि मंदिर में श्रधालू के जाने पर रोक लगानी पड़ी है क्या घर, क्या होस्पिटल हो, क्या मंदिर हड तरफ आपको पानी पानी नज़र आ रहा है मादव राओ जी का यही वंदिर है, प्रतिमा के उपर भी 5-7 फिट पानी बह रहा है यही वज़े है कि अप्षद्धालों की एंट्री को यहाँ पर बयान करना पड़ा है गीर सोमनात की तस्वीरे आप देख रहे हैं, आस्था का यह केन रे, लेकिन इस वक्त यह पानी में डूबा हुआ है यह स्थिती कई दिनों से आपर बनी हुई है, लगातार होनी वारिश की वज़े से जलिस्तर भी कम नहीं हो रहा है भई बारे बारिश से गुज़रात के अंदबाद का भी बुरा हाल है, सड़ा, केट, घर, सब जगे पानी भरा हुआ है घरों में बारिश का पानी बढ़ने से लोगों का जन जीवन प्रभावित हो गया है तो वहीं खेतों में पानी भर जाने की वज़े से फसले बरबाद हो गई है इस तस्वीर आपको घर के अंदर की दिखारे आपर देखिए गंदा पानी घरों में घुसा हुआ है फरनीचर खराब हो गया है राशन खराब हो चुका है घर हो सड़क हो खेत हो सब जगे पानी ही भरा हुआ है तस्वीर आपको दिखारे हैं राजदानी आपको दिखारे हैं सलाव का सितम ऐसा कि लोग बेहत परेशान है जन जीवन पूरी तरह से प्रवाबित हो चुका है खेत खलिहानों में पानी भर जाने के वज़े से जो फस्तने थी बरबाद हो गई ऐसे में किसारों को भी आतिक नुकसान हुआ है और आपको अब एमदाबाद के बाद कच की तस्वीरे भी दिखाते हैं कच में आपको हम दिखा रहे हैं कि अंडर पास जो है वो डूबा हुआ है गुजात के कच में भी जलवराओ से लोग परिशान है घरों में पानी घुसने की वज़े से जन जीवन तो प्रभावित हो ही गया है सडकों पर भी तीन से चार फित पानी भरा हुआ है गाओं महले डूब चुके हैं हलाद बत्तर हो गए हैं सबसे ज़ादा परिशानी अब रासा के ग्रामी निलाकों की है उधर 22 सोकिया वादी वाला लाला गाओं भी बार की पाने में डूबा हुआ है गाओं की तमाम सरकें कबर तक पानी में डूबी हुई है